नमस्कार किसान भाइयों, मैं हूं पवन और आपका स्वागत है आपके अपने channel Pavan group of agriculture में। किसान भाइयों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे प्याज की वैज्ञानिक खेती के बारे में। ए टू जेड पूरी जानकारी देंगे तो वीडियो को पूरा देखें। किसान भाइयों, भारतवर्ष में प्याज की खेती का महत्वपूर्ण स्थान है। प्याज मुख्यतः बीज द्वारा उगाया जाता है। यह फसल भारतवर्ष में लगभग हर प्रांत में उगाई जाती है। विश्व में भारत का प्याज का क्षेत्रफल एवं उत्पादन की दृष्टि से दूसरा स्थान है। हमारे देश में प्याज मुख्यतः महाराष्ट्र, गुजरात, कर्नाटक, उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा एवं हरियाणा में उगाया जाता है। किसान भाइयों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल बटन को दबाइए, जिससे हमारे नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको समय से मिलते रहें। किसान भाइयों, सबसे पहले बात करते हैं उन्नत किस्मों की। तो किसान भाई, जो प्याज है वो दो सीजन में उगाया जाता है, पहला खरीफ और दूसरा रबी में। तो किसान भाइयों, जो खरीफ में प्याज उगाया जाता है उसकी नर्सरी हम जून में डालते हैं और जो रबी में प्याज उगाया जाता है उसका जो नर्सरी है मध्य अक्टूबर से मध्य नवंबर में डालते हैं। किसान भाइयों, अब बीज दर की बात करें तो यह आठ से दस किलोग्राम बीज प्रति हेक्टेयर की दर से पर्याप्त होता है। अब बात करते हैं रोपाई का समय। तो किसान भाइयों, जो खरीफ में हम नर्सरी डालते हैं उसका रोपाई अगस्त के जो है प्रथम पखवाड़े में कर देना चाहिए। और किसान भाइयों, जो हम रबी में नर्सरी डालते हैं मध्य अक्टूबर से मध्य नवंबर में, तो किसान भाइयों नर्सरी डालने के छः से आठ सप्ताह बाद हम उसका रोपाई कर देते हैं। अब बात करें प्रजाति की, तो किसान भाइयों खरीफ फसल के लिए एग्रीफाउंड डार्क रेड, बसवंत सात सौ अस्सी, एन तिरपन, ये जो प्रजातियां हैं वो अच्छी हैं। इसके लिए हमने प्रजातियों के लिए एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है, उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे या आई बटन में डाल देंगे, वहाँ से आप देख सकते हैं। और रबी में आप अगर आपको जो है फसल लगाना है तो उसके लिए agri found light red, Kalyanpur red, Pusa red, Nashik red, ये प्रमुख प्रजातियां हैं। इसको लगाकर आप अच्छा उपज प्राप्त कर सकते हैं। अब बात करते हैं खेत का चयन एवं तैयारी की। तो किसान भाइयों, प्याज की फसल हल्की दोमट से लेकर भारी दोमट वाली मिट्टी में उगाई जा सकती है। अच्छी उर्वरा शक्ति वाली समतल एवं समुचित जल निकास वाले खेत में प्याज की फसल उगाना चाहिए। रोपाई से पूर्व खेत की आवश्यकता अनुसार जुताई करके तथा पाटा चलाकर मिट्टी को भुरभुरी कर लिया जाता है। किसान भाइयों, अब बात करते हैं खाद एवं उर्वरक की। तो किसान भाइयों, प्याज की अच्छी फसल के लिए अंतिम जुताई के समय सड़ी हुई गोबर की खाद 25 से 30 टन प्रति हेक्टेयर की दर से मिलाना चाहिए। रोपाई के समय 200 किलोग्राम किसान खाद या 100 किलोग्राम यूरिया, 250 से 300 किलोग्राम जो है सिंगल सुपर फास्फेट एसएसपी तथा 100 से 120 किलोग्राम म्यूरेट ऑफ पोटाश प्रति हेक्टेयर की दर से देना चाहिए। बुआई के चार सप्ताह बाद 100 किलोग्राम यूरिया प्रति हेक्टेयर की दर से खेत में समान रूप से छिड़काव विधि से देना चाहिए। किसान भाइयों, अब बात करते हैं पौध तैयार करने के बारे में या नर्सरी नर्सरी तैयार करने के बारे में।
तो किसान भाई, बीज को ऊंची उठी हुई क्यारियों में बोया जाता है, परंतु समतल क्यारियों में भी बोया जा सकता है। क्यारियों की चौड़ाई जीरो दशमलव छः मीटर तथा लंबाई सुविधा अनुसार रख सकते हैं। तीन मीटर लंबी क्यारियाँ प्रायः सुविधाजनक रहती हैं। एक हेक्टेयर रोपाई के लिए 80 से 100 क्यारियाँ तीन मीटर लंबी और जीरो दशमलव छः मीटर चौड़ी पर्याप्त होती है। किसान भाई, बीज बुआई के बाद जो है बीज को नर्सरी को घास फूस से ढक देना चाहिए। जब बीज अच्छी तरह से अंकुरित हो जाए तो घास हटा देना चाहिए। इसके पहले यदि सिंचाई की आवश्यकता हो तो सूखी घास हटाकर फव्वारे से सिंचाई कर सकते हैं। सिंचाई के बाद पुनः क्यारियों को ढक दिया जाता है। बीज अंकुरित होते ही सूखी घाट घास जो होता है उसे हटा देना चाहिए और जो है पौधे को सात से आठ सप्ताह में जो है पौधे तैयार हो जाती है और शुरू में चार सप्ताह तक पौधे की सिंचाई फव्वारे से करते रहना चाहिए। अब बात करते हैं सिंचाई की। तो किसान भाई, सिंचाई आवश्यकता अनुसार करते हैं। जाड़ों में सिंचाई लगभग 10 से 15 दिन के अंतराल पर, परंतु गर्मियों में प्रति सप्ताह सिंचाई की आवश्यकता होती है। यदि मिट्टी ज़्यादा रेतीली है तो गर्मियों में सिंचाई हर तीसरे दिन करनी चाहिए। किसान भाइयों, किसान खाद डालने से पहले तथा यूरिया डालने के बाद सिंचाई करना अच्छा रहता है। किसान भाइयों, बात करते हैं रोग नियंत्रण की। तो किसान भाइयों, जिसमें रोग लगता है वो स्टेफिलियम झुलसा एवं पर्पल ब्लीच नामक रोग लगने पर हमको एमिस्टार दवा का जो है पंद्रह एम एल दवा पंद्रह लीटर पानी में घोलकर छिड़काव करना है। यह किसान भाइयों, बायर कंपनी का नटियो आता है, उसका दस ग्राम दवा पंद्रह लीटर पानी में घोलकर दस से पंद्रह दिनों के अंतराल पर दो छिड़काव करने से ये रोग खत्म हो जाते हैं। और किसान भाइयों, दवा का छिड़काव करते समय उसमें स्टिकर जो है सिलिकॉन बेस्ड स्टिकर जरूर प्रयोग करना चाहिए, जिससे कि दवा अच्छा काम करता है। किसान भाइयों, बात करते हैं कीट नियंत्रण की। तो किसान भाइयों, प्याज की फसल को हानिकारक कीटों से बचाना चाहिए। प्याज की फसल में थ्रिप्स नामक कीट लगते हैं। इसके लिए आपको एसिटामिप्रिड, इमिडाक्लोप्रिड, थाइमेक्साम ये तीनों दवाओं में से किसी एक दवा का प्रयोग करके आप थ्रिप्स का से जो है अपनी फसल को बचा सकते हैं। किसान भाइयों, थ्रिप्स का जो है दवा प्रयोग करते समय आप उसमें स्टिकर जरूर मिलाएं, जिससे कि दवा अच्छे से काम करे।